I welcome you all my dear students. आज की कहानी है, आज की स्टोरी का टाइटल है a Crooked Trunk. A Crooked Trunk. Trunk का मतलब क्या होता है? ट्रंक का मतलब होता है किसी पेड़ का जो तना होता है, है ना, जो धड़ वाला हिस्सा होता है नीचा, जो सीधा सा तना, उसको बोलते हैं ट्रंक, ठीक है। और क्रूड का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा। कई पेड़ के तने आपने देखे होंगे एकदम सीधे रहते हैं और कुछ के टेढ़े मेढ़े रहते हैं। तो आपने देखा होगा जो पेड़ सीधे रहते हैं उन्हीं को लोग पहले काटते हैं, क्योंकि वो घर की जो चीजें हैं फर्नीचर बनाने के लिए बहुत ज्यादा काम का होता है। और जिसका तना टेढ़ा मेढ़ा होता है वो पेड़ लोगों के ज्यादा काम का नहीं होता है, क्योंकि उससे कोई अच्छा फर्नीचर नहीं बन पाता है, ठीक है। तो आज ये कहानी है अ Crooked Trunk, है ना, एक ऐसे पेड़ की कहानी है जिसका तना कैसा था, क्रुक्ड था। क्रुक्ड का मतलब मुड़ा हुआ था, बिल्कुल उतना अच्छा नहीं था, ठीक है। देख लेते हैं। In a dense forest. In मतलब में, अ मतलब एक, डेंस मतलब होता है घने, फॉरेस्ट मतलब जंगल, एक घने जंगल में। ऑल ट्रीज, सारे के सारे पेड़, वर मतलब थे, कैसे थे, स्ट्रेट, एकदम सीधे थे, है ना। इन अ डेंस फॉरेस्ट, एक घने जंगल में, ऑल ट्रीज, सारे के सारे पेड़, वर थे, कैसे थे, स्ट्रेट थे, सीधे थे, एंड और टॉल, और टॉल थे, क्या थे, सीधे थे और ऊँचे थे उस जंगल में सारे पेड़। देयर ट्रंक्स, उनके जो तने थे पेड़ के, वर वो थे, कैसे थे तने, ट्रंक कैसे थे, ब्रॉड एंड स्ट्रॉन्ग, मतलब चौड़े थे तने और एकदम मजबूत तने थे बिल्कुल, ठीक है। बट लेकिन देयर वाज वन ट्री, वहाँ एक पेड़ था, देयर वाज वन ट्री, वहाँ एक पेड़ था, वन ट्री एक पेड़ था, विच हैड, जिसके पास था, विच हैड मतलब जिसके पास था, क्या था, a twisted and a shapeless trunk. लेकिन उसका जो तना था, उस पेड़ के पास कैसा तना था, अ ट्विस्टेड मतलब एक मुड़ा हुआ सा, है ना, मुड़ा हुआ, एंड और अ एक शेपलेस ट्रंक था, एक ऐसा तना था जिसका कोई साइज नहीं था, बेडोल था, शेपलेस मतलब बेडोल, जिसका कोई सही साइज ना हो, है ना, ट्विस्टेड था, एकदम मरोड़ा हुआ था, शेपलेस था, ट्रंक था उस पेड़ का, ठीक है। ऑल द ट्रीज, सारे के सारे जो पेड़ थे, अराउंड, अराउंड मतलब आसपास, वो जो एक पेड़ था जिसका तना कैसा था, मुड़ा हुआ था, ट्विस्टेड एंड शेपलेस ट्रंक था, एक पेड़ था ना वहाँ पर, हाँ।
तो ऑल द ट्रीज अराउंड, उस पेड़ के सारे के सारे पेड़, अराउंड मतलब आसपास, उस पेड़ के आसपास जितने भी ट्रीज थे ना, वो क्या करते थे, टीज्ड हिम। टीज्ड मतलब, टीज का मतलब होता है चिढ़ाना, सेकंड फॉर्म है उसकी टीज। देखो ईडी लगाए ना, सेकंड फॉर्म टीज्ड हिम, उसे चिढ़ाते थे, ठीक है। आसपास जितने भी पेड़ थे वो उसके आसपास वो उसे चिढ़ाया करते थे, है ना। क्यों चिढ़ाते थे? क्योंकि उसका ट्रंक कैसा था, ट्विस्टेड था। कैसा था? ट्विस्टेड था और शेपलेस था, मतलब बेडोल था, इसलिए उसे आसपास के क्या करते थे, चिढ़ाया करते थे जो ट्री थे, ठीक है। ओके, आगे देखिए, the tree used to feel low. जो ट्री था बेचारा, द ट्री मतलब वो वाला ट्री जिसका ट्रंक तना कैसा था, मुड़ा हुआ था। यूज्ड टू फील, वो महसूस किया करता था, है ना। यूज टू फील मतलब वो महसूस किया करता था। कैसा महसूस किया करता था? लो मतलब बहुत ही बेकार, बुरा महसूस करता था, उदास महसूस किया करता था। क्यों? क्योंकि उसका तना मुड़ा हुआ था, बाकी आसपास जितने भी पेड़ थे उसे टीज करते थे। टीज मतलब चिढ़ाना, ठीक है, इसलिए वो बुरा फील करता था। ही वुड थिंक, वो सोचा करता था। देखो वुड, वुड का यूज कैसे करते हैं? वुड के बाद कभी भी वर्ब की आप बेस फॉर्म लिखते हैं ना। हम्म, जैसे वो गाया करता था, ही वुड सिंग, वो नाचा करता था, ही वुड डांस, वो पढ़ाया करता था, ही वुड टीच, वो सोचा करता था, ही वुड थिंक। तो वो जो पेड़ था वो सोचा करता था, क्या सोचा करता था? हाउ डिफॉर्म्ड आई एम, कितना बेडोल हूं मैं। डिफॉर्म मतलब बेडोल, जिसका कोई साइज अच्छा ना हो, है ना, टेढ़ा मेढ़ा सा। हाउ डिफॉर्म्ड, कितना डिफॉर्म्ड आई एम, मैं हूं, मैं कितना बेडोल हूं। I alone have a crooked trunk. I alone, मैं अकेला ही हूं, हैव जिसके पास है, क्या है, अ एक, क्रुक्ड मतलब बेडोल सा, मुड़ा हुआ सा, बेंड, ट्रंक मतलब तना। मैं अकेला ही हूं जिसका तना क्या है, ऐसा मुड़ा हुआ है, है ना। आई एम जस्ट यूजलेस, मैं क्या हूं, I am just useless. Just मतलब केवल या ओनली, मैं बिल्कुल बेकाम का हूं, मैं किसी काम का नहीं हूं, यूजलेस हूं, मैं केवल क्या हूं, यूजलेस चीज हूं, ऐसा वो कह रहा था, ऐसा वो सोचा करता था बेचारा, ठीक है। वन डे, एक दिन क्या हुआ, अ वुड कटर केम। एक वुड कटर मतलब वुड को काटने वाला, लकड़ी काटने वाला, लकड़हारा जिसको बोलते हैं ना। वन डे, एक दिन क्या हुआ, एक वुड कटर केम, कम की सेकंड फॉर्म है केम, आया, है ना। देयर मतलब वहां उस जंगल में आया। With his axe, with his axe, axe मतलब कुल्हाड़ी, अपनी कुल्हाड़ी के साथ, मतलब अपनी कुल्हाड़ी लेकर के आया, है ना। क्यों आया? टू कलेक्ट वुड, लकड़ियां इकट्ठा करने के लिए। कलेक्ट मतलब इकट्ठा करने, वुड मतलब लकड़ियां। तो क्या हुआ, एक दिन एक वुड कटर केम मतलब आया, देयर मतलब वहां, विद हिज एक्स अपनी कुल्हाड़ी के साथ आया, कुल्हाड़ी लेके, क्यों? टू कलेक्ट वुड, लकड़ियां इकट्ठा करने के लिए, ठीक है।
ही लुक्ड अराउंड, ही उसने, लुक की सेकंड फॉर्म लुक्ड, उसने देखा, अराउंड मतलब आसपास, उसने आसपास देखा उस वुड कटर ने, एंड और थॉट और सोचा। क्या सोचा? अब जो सोचा वो बात यहाँ पर देखो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखी हुई है, आप देख सकते हैं ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वो बात लिखी हुई है, ठीक है। क्या सोचा देख लेते हैं। आई विल कट, मैं काटूंगा, आई विल कट मैं काटूंगा, ऑल द ट्रीज हियर। उसने क्या सोचा कि मैं यहाँ के सारे पेड़, आई विल कट मैं काटूंगा, ऑल द ट्रीज सारे के सारे पेड़, हियर मतलब यहाँ, मैं यहाँ सारे के सारे पेड़ काट लूंगा। They are so tall and uniform, they are वे हैं, मतलब ये जो पेड़ हैं कैसे हैं, सो टॉल इतने ऊंचे हैं, काफी ऊंचे हैं, एंड और यूनिफॉर्म है मतलब एक जैसे हैं। यूनिफॉर्म का मतलब क्या है, एक जैसे हैं, सीधे के सीधे हैं बिल्कुल, है ना, कोई टेढ़े मेढ़े नहीं है, यूनिफॉर्म है एक जैसे। I am surely surely going to earn a lot of money by selling them. I am मैं हूं, श्योरली पक्के में, गोइंग टू अर्न मतलब कमाने ही वाला हूं, है ना। I am going to earn मैं कमाने ही वाला हूं, मैं पक्के में कमाने ही वाला हूं, अ लॉट ऑफ मनी बहुत सारा पैसा, मैं बहुत सारा पैसा कमाने वाला हूं, है ना। बाय सेलिंग देम इन्हें बेच करके, बाय सेलिंग देम मतलब इन्हें बेच के, इन पेड़ों को बेच के। सो, इसीलिए द वुड कटर, वो जो वुड कटर था, स्टार्टेड ऑफ, उसने शुरू कर दिया टू वर्क। स्टार्टेड ऑफ का मतलब होता है शुरू कर देना, तुरंत शुरू कर देना। स्टार्टेड ऑफ मतलब तुरंत शुरू कर दिया उसने, टू वर्क मतलब काम करना, स्टार्टेड ऑफ टू वर्क उसने शुरू कर दिया काम करना। After cutting down a few trees, after मतलब के बाद, किसके बाद, कटिंग डाउन काट लेने के बाद, काट के गिरा देने के बाद, कट डाउन मतलब काट के गिरा देना, है ना। आफ्टर कटिंग डाउन मतलब काट लेने के, काट के कुछ गिरा देने के बाद, क्या गिरा देने के बाद, अ फ्यू ट्रीज कुछ पेड़, कुछ पेड़ों को काट के गिरा देने के बाद, है ना, आफ्टर के बाद ही केम वो आया, है ना, केम अप वो पास में आया, किसके पास आया, came up to the crooked tree, उस क्रुक्ड ट्री के पास आया। क्रुक्ड ट्री किसको बोला गया है, जिसका तना बिल्कुल मुड़ा हुआ है, बैंड है, शेपलेस है, डिफॉर्म्ड है वो ट्री, ठीक है। उस पेड़ के पास वो आया जिसका तना क्या था, क्रुक्ड ट्री के पास आया, बेचारे के पास।
With with a deep frowning. Frowning का मतलब होता है नाक या भौं को, अपनी आंखों की जो भौं है उन्हें ऊपर करके अजीब सा मुंह बना के, है ना, आप जब किसी की तरफ देखते हो उसको बोलते हैं फ्राउन करना, है ना, ठीक है। विद अ डीप फ्राउनिंग, एकदम अजीब सा मुंह बना के बिल्कुल, है ना। The wood cutter thought, wood cutter ने सोचा, अपने नाक और कान, अपने नाक और भौं को ऊपर चढ़ाना, उसको बोलते हैं फ्राउन। और डीप का मतलब होता है काफी गहरे तरीके से सोचने लगा, अपने नाक और भौं को ऊपर चढ़ा के बिल्कुल। क्या सोचने लगा? The wood cutter thought, wood cutter ने सोचा, क्या सोचा? अब जो सोचा वो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये बात लिखी गई है, ये इतनी यहां से यहां तक, ठीक है। क्या सोचा उसने? How disfigured this tree is, कितना डिसफिगर्ड है, कितना बेडोल है। दिस ट्री, ये ट्री इज मतलब है ये पेड़ कितना बेडोल है। How disfigured this tree is, it is worthless. ये है, ये है, क्या है? वर्थलेस मतलब किसी काम का नहीं है। देखो वर्थफुल का मतलब होता है काम का, वर्थलेस मतलब बेकाम का, ये तो बेकाम का है, किसी काम का नहीं है। सो, इसीलिए he chopped down all the trees around except the crooked one. समझना इस चीज को। सो, इसीलिए समझना इस चीज को, है ना। उसने क्या सोचा कि ये तो वर्थलेस है ये ट्री, क्यों? क्योंकि इसका तना एकदम मुड़ा हुआ है, ठीक है। सो, इसीलिए ही उसने चॉप्ड डाउन, चॉप डाउन का मतलब होता है काट लेना, एकदम नीचे से जब किसी पेड़ को आप काट लेते हैं जड़ से, बिल्कुल नीचे से, उसको बोलते हैं चॉप डाउन करना, है ना। बिल्कुल नीचे से उसने क्या कर लिया, चॉप डाउन कर लिया, काट लिया ऑल द ट्रीज, सारे के सारे पेड़ों को, अराउंड मतलब आसपास के, है ना। वो जो क्रुक्ड ट्री था उसके आसपास के सारे पेड़ को उसने चॉप डाउन कर दिया, बिल्कुल नीचे से काट दिया, बिल्कुल तने सहित, बिल्कुल, है ना। एक्सेप्ट छोड़ के, के सिवाय, एक्सेप्ट का मतलब होता है के अलावा, किसको छोड़कर, एक्सेप्ट मतलब को छोड़कर, किसको छोड़कर, except the crooked one. Crooked one का मतलब होता है वाला, है ना, ये वाला वो वाला ऐसा करके, है ना। क्रुक्ड वन मतलब मुड़ा वाला, बैंड वाला, जो टेढ़ा मेढ़ा वाला था उसको एक्सेप्ट मतलब छोड़कर, मुड़े वाले को छोड़कर, अराउंड मतलब उसके आसपास के सारे टी, ट्री को उसने क्या कर लिया, चॉप डाउन कर लिया, मतलब काट दिया बिल्कुल, है ना। इवन आफ्टर इट एवर, हाँ ever, ever after it, ever मतलब होता है आज तक, आफ्टर मतलब के बाद, इट मतलब इसके, इसके बाद आज तक द क्रुक्ड ट्री, वो जो मुड़ा हुआ क्रुक्ड ट्री था, वॉज, वो था, क्या था, इन एव। इन एव मतलब वो एक अलग ही घमंड में था, एकदम मतलब खुशी में था। एव का मतलब क्या होता है, हैरानी में, हैरानी में पड़ जाना, है ना, आप बोल सकते हैं हैरानी में, एकदम सदमे में पड़ा हुआ था, है ना, एकदम, है ना।
एवर आफ्टर इट, उसके बाद आज तक जो द क्रुक्ड ट्री, जो क्रुक्ड ट्री था, वॉज वो था, इन एव, इन एव मतलब वो अचंभे में था, वो सदमे में था, ऑफ इट्स ओन क्रुक्डनेस, अपनी खुद की इस क्रुक्डनेस को लेकर के सदमे में था, मतलब हैरान था वो, है ना। इट्स मतलब उसकी, ओन मतलब खुद की, उसकी खुद की जो क्रुक्डनेस है, जो उसका जो टेढ़ापन है, है ना, टेढ़ा मेढ़ापन जो है उसको लेकर वो क्या था, बिल्कुल हैरान था, है ना, उसको लेकर कि यार अगर मैं भी सीधा होता तो मैं भी कट जाता, मैं भी कट जाता बाकी पेड़ों की तरह। तो उसका जो क्रुक्डनेस था उसने उसकी जान बचा ली, ठीक है। तो ये स्टोरी यहीं पर ख़त्म होती है guys. Thank you very much. अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट करके बताना और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you very much my dear student.